जीतन बाबू एक बड़े नेता रहे हैं।
जी।
नीतीश कुमार जी उनको बहुत सोच समझ कर करके मुख्यमंत्री बनाया होगा और बहुत सोच समझ कर करके फिर उनको धकियाया होगा, बनाया, हटाया, लतियाया, फिर सटाया।
जी।
तो अब समझ आया।
लतियाया भी।
अब
नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Cities, मैं हूं आपके साथ सौरभ राज। Jitan Ram Manjhi लगातार ब्राह्मणों के ऊपर बयान देकर के चर्चा में बने हुए हैं। इस विषय के ऊपर बात करेंगे, मेरे साथ RJD के वरिष्ठ नेता Shyam rajak हैं। Jitan Ram Manjhi अब जो ब्राह्मणों के ऊपर उन्होंने टिप्पणी की थी, उसके बाद उन्होंने ब्राह्मण और दलित एक सम्मेलन किया है, भोज पे बुलाया है, एकता दिखाने की कोशिश हो रही है।
मैं ऐसी चीज़ों को कोई नोटिस में नहीं लेता हूँ और न ऐसी चीज़ों को कोई गंभीरता से लेता हूँ।
जी।
उनके अपने विचार हैं, अपने कर्म है, अपने राजनीतिक है, वो समझे।
जी।
ऐसी चीज़ों को न राष्ट्रीय जनता दल गंभीरता से लेती है, न मैं व्यक्तिगत रूप से लेता हूँ।
नहीं, वो लग पहले राम को भी वो नहीं मान रहे थे, उसके बाद वो ब्राह्मणों के ऊपर उन्होंने टिप्पणी की।
देखिए, अलग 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 व्यक्तिगत विचार होते हैं, किसको न मानना न मानना अलग चीज़ है।
जी। आप लोग मानते हैं कि नहीं सर?
अब बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर के ही आप अगर बाग में पढ़े हैं तो उनके खंड चार में ही राम के बारे में जो उन्होंने कहा है वो आप पढ़ लें कि क्या कहा है।
जी। जी। जी।
आप पेरियार का पढ़े सच्ची रामायण, उसमें राम के बारे में उन्होंने क्या कहा है।
जी।
तो हमारे महापुरुषों ने राम के बारे में एक चर्चा है।
जी।
कुछ लोग बहुत महान मानते हैं, कुछ लोग महापुरुष मानते हैं, कुछ लोग देवता मानते हैं, कुछ लोग उनको सामान्य पुरुष मानते हैं।
जी। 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 जी।
अलग अलग विचार हैं, अलग अलग लोगों की है।
आप लोग क्या मानते हैं सर?
नहीं, मेरे मानने न मानने का, मैं तो गरीब जनता के लिए हूँ, मेरे लिए वही महत्वपूर्ण है।
जी।
मेरे लिए मंदिर, मस्जिद, गिरजा, गुरुद्वारा वो महत्वपूर्ण नहीं है।
आज के समय में Jitan Ram Manjhi इतना सीनियर लीडर हैं और इस तरह का वक्तव्य देते हैं, क्या राजनीति में ये होना चाहिए सर?
जीतन बाबू एक बड़े नेता रहे हैं।
जी।
नीतीश कुमार जी उनको बहुत सोच समझ कर करके मुख्यमंत्री बनाया होगा और बहुत सोच समझ कर करके फिर उनको धकियाया होगा और बहुत सोच समझ करके फिर उनको गले लगाया होगा।
जी।
तो नीतीश कुमार जैसे व्यक्ति अगर सोच करके उनको बनाया, हटाया, लतियाया, फिर सटाया, तो अब समझ आया।
लतियाया भी।
अब जो समझिए, आप देखें ना कि उस समय के वक्तव्यों को देखिए, तो उसके बाद तो
जी। जी। ए, ए, एक अंतिम सवाल ये है सर कि लगातार जो समाज सुधार यात्रा पे मुख्यमंत्री निकले हुए हैं, विपक्ष सवाल उठा रही है, आप लोगों को जवाब दे रही है सरकार की उसी समय का व्यवस्था मतलब कमज़ोर है, खराब किया हुआ, उसी को सुधार रहे हैं मुख्यमंत्री।
चलिए उसको सुधारने के लिए लगे हैं तो उनको मुबारक हो, लगे, लेकिन उनको भी याद रखना चाहिए कि लालू जी के गलबैया बन कर करके, छोटे भाई बन कर के और वो काम करते थे, तो उस समय के जो कार्य रहे जिसकी प्रशंसा करते थे, उसके बारे में भी उनको अपना आत्ममंथन करना चाहिए।
जी। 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 चलिए शुक्रिया सर, थैंक यू.